हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं वर्ल्ड के अंदर जो टॉप कंपनीज हैं और साथ ही साथ भारत की जो इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनके सीईओ कौन है। बेसिकली अभी इस तरह का ट्रेंड देखा जा रहा है कि जितने भी अभी CUET के एग्जामिनेशन हुए उनमें एक ना एक क्वेश्चन इस तरह का पूछा गया है कि किसी ना किसी कंपनी का या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन का सीईओ पूछ लिया गया है। तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि हम एक बार फिर से उन सभी CEOs के नाम एक बार मेमोराइज़ कर लें, याद कर लें, देख लें उन्हें, और कहीं ना कहीं शायद हमें याद रह जाए एग्ज़ाम के दौरान तो हमारा एक क्वेश्चन सही हो जाए। तो करते हैं शुरू आज का वीडियो। हमने कोशिश की है कि हिंदी में हम बेसिकली इसको लिखा इसलिए है जिससे कि नाम के अंदर कहीं कन्फ्यूज़न ना हो, कि कुछ ट्रिकी होंगे, कहीं का स्पेलिंग में थोड़ा इशू हो सकता है, प्रोनाउंसिएशन में हो सकता है, तो हिंदी से हमें काफ़ी ईजिली वो नाम याद रह जाएंगे, तो that would be good. तो हमने इसलिए हिंदी को यूज़ किया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें गूगल की, तो गूगल के ये तो खैर सभी जानते होंगे, भारतीय मूल के व्यक्ति हैं सुंदर पिचाई, और काफ़ी ज़्यादा फेमस भी हैं। भारतीय आईआईटी खड़गपुर से रिलेट करते हैं, भारतीय मूल के हैं और काफ़ी अच्छे पैकेज पर हैं गूगल के अंदर। और हमारे लिए सबसे प्राइड की बात यही है क्योंकि आज वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ी IT कोई कंपनी अगर है तो गूगल है। हर एक फ़ोन, अगर एप्पल के बाद में हम बात करें तो शायद अगर एंड्रॉयड अगर उसको आप यूज़ करते हो और उसमें अगर गूगल नहीं है तो फिर तो शायद हम इमेजिन भी नहीं कर सकते हमारे स्मार्टफोन्स को। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गूगल का ही एक और प्रोडक्ट है, हम कह सकते हैं एक और कंपनी है अल्फ़ाबेट, उसका भी जो सीईओ है वो है सुंदर पिचाई। हमारे इंडिया के अंदर भी काफ़ी फेमस और वर्ल्ड की सबसे बड़ी फेमस ऑनलाइन एक ऐसा पोर्टल जहाँ शॉपिंग भी आजकल तो इसके अलावा दूसरी फैसिलिटीज़ भी, एंड now एक और चीज़ जो एकेडमिक्स में भी इनका एक इन्वॉल्वेंस होने वाला है, बात कर रहे हैं अमेज़ॉन की। अमेज़ॉन के नए सीईओ की बात करें तो that is Andy Jassy. इसके पहले होते थे जेफ बेजोस, जेफ जेफ बेजोस जो कि एक फाउंडर भी हैं और इसके फॉर्मर सीईओ भी थे, ठीक है। एप्पल के बारे में बात करें, एप्पल है Tim Cook, Tim Cook Apple के सीईओ हैं। कुछ इंपॉर्टेंटली इनमें से याद रखने वाले हैं आपको, हमारे भारतीय मूल के जो जो हैं उनको तो बहुत इंपॉर्टेंटली याद रखना आप, ठीक है। तो गूगल आपने याद रख लिया। इसके अलावा आ जाइए आप माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के अंदर है सत्या नाडेला। सत्या नाडेला माइक्रोसॉफ्ट इंपॉर्टेंटली याद रखें। अभी लेटेस्टली CUET एग्जामिनेशन में ट्विटर के सीईओ पूछे हैं, वो भी मतलब क्यों इंपॉर्टेंट आ जाते हैं हमारे लिए, क्यों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जस्ट because ये भारतीय मूल के हैं, ठीक है। तो आप जो भी भारतीय मूल के सीईओ हैं उनको ज़रूर से याद रखें।
अडोब की बात करें, शांतनु नारायण, अडोब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब चाहे इसका फोटोशॉप की बात करें, पीडीएफ की बात करें। टाटा सन्स, पहले टाटा सन्स के अंदर अभी तक बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है टाटा सन्स के अंदर रतन टाटा जी होंगे, नहीं, बट वो फॉर्मर थे। अब टाटा के जितने भी ग्रुप्स हैं उन सभी की अलग-अलग जो जितनी भी फील्ड्स हैं उन सभी के अलग-अलग सीईओ हैं। ऐसे में टाटा सन्स के जो सीईओ हैं वो है एन चंद्रशेखरन। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी नाम हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए तो इसको भी स्टार मार्क आप कर सकते हैं। Ola cab, Uber cab, Ola cab के हैं भावेश, उबर के हैं दारा। ठीक है, हमारा ओला कैब हालांकि अभी थोड़ा सा तुम्हें पता होगा बैंकरप्ट होने वाला है, काफ़ी इसके अंदर नेगेटिविटी है, काफ़ी इनका जो प्रॉफिट रेशो है वो कम है, और उबर का क्योंकि इसकी फैसिलिटीज़ ज़्यादा हैं सो ये रैपिडली ग्रो कर रहा है। ठीक है, सो यहाँ पे भावेश अग्रवाल ओला कैब के हैं और उबर कैब के हैं दारा खोसरो शाही, खोसरो शाही, दारा खोसरो शाही। हो सकता है इसमें एक दो नाम ऐसे हों जो बेटा रिपीट हो जाए, सो ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, रिपीट हो जाते हैं तो उसको अपन स्किप कर देंगे। पेप्सिको, रेमन लागुआर्ता, रेमन लागुआर्ता पेप्सिको के चेयरमैन है। इसके पहले वाले चेयरमैन भारतीय मूल के ही थे वह भी। ठीक है, तो थोड़ा सा इस तरह से आपको याद रखना है। बीएसएनएल, भारत संचार नगर निगम लिमिटेड, भारत संचार निगम लिमिटेड, बीएसएनएल के जो सीईओ हैं वो है प्रवीण कुमार। कभी भी ऐसा नहीं रहा कि हमारा जो बीएसएनएल है वो प्रॉफिट में रहा हो। हाँ, पहले जब दूसरे नेटवर्किंग्स नहीं थी, ज़रूर लैंडलाइन जब चला करती थी, जब बीएसएनएल हमारा प्रॉफिट में था। हालांकि इसका मैक्सिमम टास्क जो है, मैक्सिमम जो इनका इंटेंशन है वो यही है कि सर्विस प्रोवाइड की जाए, बट क्योंकि कंपटीशन काफ़ी टफ है एंड वो उसको कैपेबल नहीं है कम्पीट करने में, इसलिए प्रॉफिट में नहीं है। बाकी बीएसएनएल काफ़ी ठीक है हमारे भारतीय मूल के लिए। नेक्स्ट सोनी, सोनी का जो सीईओ है बेटा वो है Kenichiro Yoshida, Kenichiro Yoshida, okay, Kenichiro Yoshida. इसके बाद में आ जाते हैं आइडिया एंड वोडाफोन। पहले ये दोनों अलग-अलग सर्विस प्रोवाइडर थे, उसके बाद में इनका नया नाम, आ, क्योंकि ये दोनों एक साथ जुड़ते हैं, इन्होंने एक बहुत ही यूनिक सा नाम रखा जिसको हम कह सकते हैं वी। वी मतलब हम, और इसके जो सीईओ हैं वो है रविंद्र टक्कर। हालांकि और भी बहुत सारी कंपनीज़ के सीईओ रहे हुए हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वी के सीईओ रविंद्र टक्कर क्योंकि भारतीय मूल के हैं तो आपको ये भी याद रहना ज़रूरी है। जो आइडिया है वो आदित्य बिरला ग्रुप का था और वोडाफोन है एक फॉरेन ब्रांड है। भारत के अंदर उन्होंने मिलकर के एक और एक नया ही ब्रांड क्रिएट करा वी, और वी के जो सीईओ रहे वो है रविंद्र टक्कर। ठीक है, इसको याद रखें आप। नेक्स्ट पे आ जाते हैं अपन।
आईबीएम, आईबीएम भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी मार्क कर लीजिएगा। आईबीएम के सी सीईओ हैं आपके अरविंद कृष्णा। आईबीएम के सीईओ कौन? अरविंद कृष्णा। नेक्स्ट एयरटेल, भारतीय एयरटेल के, भारतीय एयरटेल के सीईओ है गोपाल विट्टल, या वित्तल भी बोल सकते हो, गोपाल वित्तल। व्हाट्सएप के सीईओ, हालांकि व्हाट्सएप इंस्टाग्राम ये दोनों ही फेसबुक के अंडर में आते हैं, बट दोनों क्योंकि अलग ब्रांड्स हैं इसलिए इनके मार्क जकरबर्ग ना होकर के इनके दो अलग-अलग सीईओ हैं, जैसे व्हाट्सएप के है विल और इंस्टाग्राम के है एडम, एडम मोसेरी, और व्हाट्सएप के है विल कैथकॉट, कैथकॉट और एडम मोसेरी, ये इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सएप के हैं। पूछ लिया जाए हो सकता है आपसे, तो इंस्टाग्राम ज़्यादा आपसे पूछा जा सकता है, इंस्टाग्राम को आप हाईलाइट कर लेना। सेम ऐसा ही जैसा मैंने आपको अभी बताया था कि ओला कैब्स के साथ में है, वैसा ही फ्लिपकार्ट के साथ में भी है। कल्याण कृष्णमूर्ति ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने फ्लिपकार्ट को स्टार्ट किया था, but now it is the condition just changed, क्योंकि टफ कंपटीशन है दूसरी ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल्स की तरफ से, और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपने देखा होगा करप्शन वाला सिचुएशन है यहाँ पे। कई बार ऐसे क्लेम्स हुए हैं जो कि बताते हैं, इनके प्रेस्टीज को क्वेश्चन मार्क करते हैं, चोरी हो गई, कुछ और चीज़ मंगाई थी, कुछ और आ गया, इससे इनका ट्रस्ट और जो शेयर मार्केट्स में इनका रेशो था वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट हुआ नेगेटिविटी की तरफ। फ्लिपकार्ट भी कहीं ना कहीं नुकसान में है स्टिल, बट फिर भी आपको इसका भी सीईओ याद रखना है। नेक्स्ट टीसीएस, टीसीएस भी एक वेल नोन ब्रांड है, राजेश गोपीनाथ। ऐसे ही विप्रो के, तो विप्रो के लिए थोड़ा सा देखो मैंने यहाँ पर एक अलग से एक कॉलम दिया है। देखो विप्रो के अंदर अगर हम कंट्री हेड की बात करें तो भारत कंट्री हेड के अंदर सत्य ईश्वरन, सत्य ईश्वरन भारत विप्रो के सेंटर हेड है, कंट्री हेड है, सॉरी सेंटर हेड नहीं कंट्री हेड। और अगर हम इनके वर्ल्ड वाइड सीईओ की बात करें तो he is Thierry Delaporte, Porte, Thierry Delaporte जो इनके सीईओ हैं। और भारत के अंदर अगर कंट्री हेड की बात करते हैं तो सत्य ईश्वरन। इन्फोसिस की बात करें तो इन्फोसिस के हैं सलील पारेख, ये थोड़ा सा देख लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है, इन्फोसिस का भी पूछा जा सकता है। इन्फोसिस के कौन है? सलील पारेख, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं अगर अपन यूट्यूब पे, यूट्यूब पे है सुसन वॉजरिस्की जो कि यूट्यूब की सीईओ हैं। नेक्स्ट ट्विटर जैसे मैंने आपको बताया था, पराग अग्रवाल, ये लेटेस्टली पूछा गया है आपसे, तो पराग अग्रवाल आपको याद रखना है। अभी हम एक और वीडियो लेकर आएंगे आज ही, जिसमें हम CUET के पूछे हुए जो अभी CUET examination हुआ है उसकी कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। कोशिश तो रहेगी कि आज ही हो जाए। तो ट्विटर के सीईओ कौन? पराग अग्रवाल। सैमसंग के Kim Hyun Suk, Kim Hyun Suk, okay, Samsung के। आगे वाले दो नाम और थे, उनको आप स्किप कर दो, वैसे आएंगे नहीं, एक ही नाम आएगा, किम ह्यून शुक। नोकिया, नोकिया भी काफ़ी एक रिनोन ब्रांड। अभी जो मैं इंपॉर्टेंटली यहाँ मार्क कर रहा हूँ, मैं फिर रिपीट करूँगा, जो भारतीय मूल के सीईओ हैं उनको तो आप ज़रूर से याद रखना ही, ठीक है। नेक्स्ट, जैसे नोकिया के मैंने बताया आपको, नोकिया के सीईओ हैं Pekka Lundmark, Pekka Lundmark, okay. Next Walmart India, Walmart के समीर अग्रवाल, ये भी बहुत फेमस पर्सन है, समीर अग्रवाल। अधिकतर लोग IT sector से रिलेट करते हैं, उनके IT sector में इनोवेशन इन कंपनीज का ओरिजिन है और ऑब्वियसली इनमें काफ़ी लोगों ने सक्सेस गेन की है। कुछ अलग आप यूनिक सोचते हैं तो अल्टीमेटली आप नो डाउट फेमस होते ही होते हैं। फिर है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। देखो, लगने में सुनने में ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड भारतीय कोई कंपनी है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत पुरानी कंपनी है और अधिकतर हमारे जितने भी कॉस्मेटिक्स की चीज़ें होती है उसमें इसका एक बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। हिंदुस्तान यूनिलीवर तब से है जब से अंग्रेज़ हमारे यहाँ थे, तो उन्होंने नाम ही भारतीय लोगों को ये समझाने दिखाने के लिए, क्योंकि उस टाइम पर ऐसे मूवमेंट चले थे जिसमें हमने डायरेक्टली ये सोच लिया था कि कोई भी चीज़ जो विदेशी बनी हुई है उसको हम यूज़ नहीं करेंगे। आपने सुना होगा बहुत सारे ऐसे मूवमेंट छिड़े थे, ठीक है। तो ऐसे ही हिंदुस्तान यूनिलीवर बनाया गया कि लोग इसके नाम को सुन के ये जज कर जाएं कि ये भारतीय मूल का है, हालांकि भारतीय मूल का नहीं है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है राजीव मेहता जी के लिए कि एक विदेशी कंपनी और उसके सीईओ जो हैं वो भारतीय मूल के हैं, ही इज़ राजीव मेहता, ठीक है, इसको भी आप याद रखें। Hindustan petroleum, Dion Welser Weisler, Dion Weisler, Facebook Mark Zuckerberg, Mastercard, ये इंपॉर्टेंट है, अजय पाल सिंह बंगा, मास्टर कार्ड। और काफ़ी अभी मास्टर कार्ड अगर आप जितने भी एटीएम देखेंगे तो ये सर्विस प्रोवाइडर, देखो बैंक का कोई भी सर्विस प्रोवाइडर नहीं होता, क्या एसबीआई का आप एटीएम कार्ड लेते हैं तो क्या एसबीआई होती है वहाँ पे आपको सर्विस देने वाले? नहीं। तो यहाँ पर जैसे मास्टर कार्ड हो गया, इसके अलावा आपके पास में रूपी कार्ड हो गया, ऐसे ही दूसरे और कार्ड्स होते हैं। ये सारी अलग अलग कंपनीज़ हैं। इन कंपनीज़ का मेन इंटेंशन होता है सर्विस प्रोवाइड करना और पैसा कमाना। बैंकों से लेते हैं और बैंक कस्टमर से लेते हैं। तो ऐसे ही जो मास्टर कार्ड के सीईओ हैं वो है अजय पाल सिंह बंगा। ठीक है, टेलीग्राम के हैं पावेल डुरोव। पावेल डुरोव ये भी एक बार आप याद कर सकते हैं क्योंकि जो अभी ट्रेंडिंग में चीज़ें हैं उन्हीं को हम पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा। कू आजकल ये भी बहुत इंपॉर्टेंटली सोशल नेटवर्किंग साइट है और काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रही है। जैसे ट्विटर की वो जो चिड़िया है ना, तो ट्विटर की वो चिड़िया ऐसे ही इसका भी एक लोगो है, ये येलोइश कलर की है और इसमें भी एक बर्ड है और काफ़ी तेज़ी से फैल रही है। सोशल नेटवर्किंग है ये भी। अप्रेम्य राधाकृष्ण, अप्रेम्य राधाकृष्ण ये सीईओ हैं किसके? कू के। ठीक है, मुझे ट्विटर से याद आया। बेसिकली आप देखिए जब भी इस तरह की कोई कंपनी कुछ ब्रांड बनाने की सोचती है तो उनका क्रिएटिविटी लेवल क्या होता है। एक्चुअली ट्वीट और ट्विटर, ट्वीट का मतलब होता है जब चिड़िया कोई चहचहाट करती है तो उसको इंग्लिश में हम कहते हैं ट्वीट। ठीक है, कि चिड़िया ट्वीट कर रही है। इसी से वो जो लोगो बना है चिड़िया का वो ट्वीट हो गया, और जहाँ पे चहचहाट होती है दैट इज़ ट्विटर. ठीक है, सो कितना इंटरेस्टिंग है। आगे देखते हैं, ISRO, Indian Space Research Organisation, ISRO के ये आपके अध्यक्ष हैं। अगर हम अभी कुछ नीचे और भी ऐसे इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस आएंगे तो उसमें सीईओ नहीं होंगे, अध्यक्ष होंगे। ठीक है, सो ये हैं श्री एस सोमनाथ, ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने अभी थोड़े दिन पहले एक आ, मंगलयान जब हमने यहाँ से प्रक्षेप किया था उसके अंदर वो असफल हो गया था, तो काफ़ी ज़्यादा आपको टीवी पर ये दिखे होंगे रोते हुए। इन्होंने सारा ब्लेम अपने पर लिया था। He was Shri S Somanath और काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट पर्सन हैं हम सभी के लिए। ठीक है, नेक्स्ट आप बात करते हैं National Aeronautics and Space Administration NASA, इसके हैं बिल नेल्सन, जो नेल्सन मंडेला वाला है वैसे नेल्सन है, ये है बिल नेल्सन और ये नासा के अध्यक्ष हैं। ठीक है, हेड हैं। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। आरबीआई के अंदर कोई ऐसा हेड नहीं होता, अध्यक्ष नहीं होता, वहाँ पे गवर्नर कंसिडर किया जाता है उन्हें। तो अभी एट प्रेजेंट नोट पे जिनके हस्ताक्षर होंगे, जो लेटेस्ट आपको नोट्स करेंसी मिलेगी उस पे होंगे शांतिकांत दास के। दो रुपए से जितनी भी बड़ी करेंसी होगी उन सभी पर प्रिंटेड नोट्स होंगे, तो उन सभी पर आरबीआई के गवर्नर के साइन होते हैं। दो रुपए से छोटी जितनी भी करेंसी है, अगर एक रुपए का नोट है तो उस पर फाइनेंस मिनिस्टर के साइन होंगे। एसबीआई के अध्यक्ष दिनेश कुमार खर्रा, दिनेश कुमार खर्रा एसबीआई के अध्यक्ष ये दोनों इंपॉर्टेंटली याद रख लेना। एलआईसी जो कि इन दिनों काफ़ी फेमस हुआ था क्योंकि इन्होंने शेयर मार्केट में अपना एंट्रेंस दे करके एक बहुत तगड़ी फाइट देने की सोची थी, हालांकि सक्सेसफुल नहीं हो पाए। शेयर मार्केट में इन्होंने कदम रखा और थोड़ा सा अभी तो इन दिनों अनसक्सेसफुल हैं। इसके अध्यक्ष हैं एम आर कुमार, ठीक है, एम आर कुमार। लेकिन इन दिनों काफ़ी फेमस रहा है एल आई सी, तो थोड़ा सा देख लेना। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी अंडरलाइन कर लेना। सोमा मंडल अध्यक्ष। इसके अलावा GAIL, gas authority of India limited, इसके मनोज जैन। इसके अलावा ओ एन जी सी, तेल मतलब oil and natural gases limited या कॉरपोरेशन, सुभाष कुमार। ये सारे आपको अभी पढ़ने हैं। एयर इंडिया, एयर इंडिया के है इल्कर आईसीआई, इल्कर आईसीआई, ठीक है, एयर इंडिया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, इन ये सभी अध्यक्ष हैं, ठीक है, सुभाष कुमार भी अध्यक्ष हैं। अमेजॉन में ऑलरेडी बता चुका हूँ। H C L C Vijay Kumar, H C L. Paytm, Paytm के भी इंपॉर्टेंट है अभी क्योंकि सबसे बड़ी ये कंपनी रही जिसने बहुत बड़ा एल आई सी के, L I C, I think L I C का इससे बड़ा था, लेकिन एल आई सी ने सबसे बड़ा I P O launch किया था। उसके बाद में पेटीएम का I P O सबसे बड़ा रहा। जो भी पेटीएम का I P O, मतलब I P O का मतलब होता है जब कोई भी कंपनी अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है शेयर मार्केट में, तो सबसे पहले जितना भी इन्वेस्टमेंट्स वो डिमांड करती है पब्लिक से, जिस फॉर्म में वो यूज़ करती है, जिस फॉर्म में वो एक लोगों से डिमांड करती है पैसे का, वो होता है I P O. तो इसमें पेटीएम ने बहुत बड़ी डिमांड की थी। इसके जो सीईओ हैं वो विजय शेखर शर्मा, एक एंटरप्रेन्योर तो बहुत अच्छे हैं बट अभी नुकसान में है कंपनी। फ़ोन पे ये भी इंपॉर्टेंट है, समीर निगम, ये भी याद रख लीजिएगा। फ्लिपकार्ट ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, ओला ये भी पढ़ चुके हैं, दारा भी पढ़ चुके हैं, space X, Elon Musk, Tesla, Tesla और स्पेस एक्स दोनों के ही मालिक सीईओ हैं एलॉन मस्क, ठीक है, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट निसान, निसान के जो सीईओ है वो है Makoto Uchida, Makoto Uchida. MRF, MRF के है राहुल मैमन, ठीक है, मैमन से आपको कुछ याद आना चाहिए।
अमीरात। नेक्स्ट है अपना एमिरेट्स, जिसके सीईओ हैं शेख अहमद बिन सईद अल मकतुम। ठीक है, काफ़ी बड़ा नाम है, काफ़ी महंगी एयर टिकट्स होती हैं और काफ़ी ज़्यादा मुनाफे वाली कंपनी है, जिसके सीईओ हैं शेख अहमद बिन सईद अल मकतुम। मनीग्राम हालांकि हमारे भारत में कम चलती है, बट फिर भी W W Alexander Holmes. GoDaddy Bharat का एक इम्पॉर्टेंट, जैसे हम कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उसके अंदर डोमेन हमें खरीदना पड़ता है, जैसे Competishun डॉट कॉम, तो Competishun डॉट कॉम ये जो नाम है ये डोमेन होता है, तो ये डोमेन प्रोवाइडर है एक कंपनी जिसका नाम है गोडैडी। बोलते हैं ना, आपने देखा होगा एडवर्टाइजमेंट में कि अपनी कंपनी बनाए मुनाफा बढ़ाएं, तो वैसा ही कुछ है। तो इसके भी इम्पॉर्टेंटली आपको याद रखने हैं CEO Aman Bhutani. Yes Bank जो कि काफ़ी लंबे समय से नुकसान में है, प्रशांत कुमार इसके अभी भी सीईओ हैं, ये भी आप अच्छे से याद रखें, काफ़ी लंबे टाइम से ये बैंक जो है नुकसान में है। अगला देखते हैं अपन नेक्स्ट <clears throat> डीआरडीओ, ये वाला आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों फील हो रहा है। तो जितने भी बच्चे अभी एग्ज़ाम जिन्होंने नहीं दिया है, इसको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, ये आप डबल स्टार कर सकते हो, हो सकता है आपसे पूछे। जे सतीश रेड्डी डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ठीक है। मैंने फिर कहा जितने भी भारतीय ऑर्गेनाइजेशन है उनके अंदर अध्यक्ष होगा, तो ये डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। इसके अलावा राष्ट्रीय हरित अधिकरण, इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं हमारे जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। भारतीय खाद्य एफसीआई के जो अध्यक्ष हैं वो दीपक कुमार पवार। सीबीआई के अध्यक्ष हैं ऋषि कुमार शुक्ला निर्देशक। एफएसएसएआई के अध्यक्ष हैं रीता तेवतिया। इसके अलावा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वर्ग आयोग, सॉरी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं श्री भगवान लाल साहनी। नीति आयोग के अध्यक्ष हमेशा हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं तो नरेंद्र मोदी जी। भारत के अंदर जो कैग है, मतलब नियंत्रण एंड मतलब नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, ठीक है, मतलब जितने भी भारत के अंदर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें कितना पैसा खर्च होना है, कितना पैसा उन्होंने खर्च किया, क्या सही तरीके से खर्च हुआ है कि नहीं हुआ है, उन सभी को ये एक्चुअली जज करते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है, एक ही पोस्ट होगी। उसके अंदर अभी कौन है कैग के अंदर, तो गिरीश चंद्र मुर्मू।
ठीक है, नेक्स्ट मुर्मू से याद आना चाहिए। आज प्राइम मिनिस्टर सॉरी प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शंस हुए हैं 18 तारीख को, और द्रौपदी मुर्मू के लिए भारतीय जनता पार्टी ने नरेंद्र मोदी जी ने वोट डाला है। नो डाउट शायद 21 तारीख को रिजल्ट में, नो डाउट नहीं, 100% वही द्रौपदी मुर्मू ही हमारे नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनेंगी। तो मुर्मू से याद आना चाहिए तुम्हें। एनएचआरसी, एनएचआरसी में है एच एल दत्तू, दत्तू नाबार्ड, नाबार्ड की फुल फॉर्म मुझे बताइएगा। नाबार्ड के अंदर जो हेड हैं वो है जी आर चिताल। इसके अलावा सेबी के अंदर, सेबी के अंदर अध्यक्षता किसकी है? श्री अजय त्यागी जी की, अजय त्यागी जी की। इसके अलावा नेक्स्ट है N A I, National Archive of India, ये हैं आपके V I, V C Modi, sorry V C Modi, Reliance Industries के मुकेश अंबानी जो बहुत जल्दी बदलने वाले हैं, इनकी बेटी इनकी जगह लेगी। नेक्स्ट है हिंदुस्तान यूनिलीवर, ऑलरेडी हम बता चुके हैं संजीव मेहता, ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। आईसीआईसीआई बैंक के संदीप बख्शी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट एक्सिस बैंक, अब देखो थोड़े से ये लास्ट कुछ पॉइंट्स हैं, इनको थोड़ा सा फोकस कर लीजिए। आईसीआईसीआई संदीप बख्शी, ये इंपॉर्टेंट है। एक्सिस बैंक अमिताभ चौधरी, ये भी इंपॉर्टेंट है। टीसीएस ऑलरेडी हमने एक बार कर लिया है, राजेश गोपीनाथन। नेक्स्ट हैं ड्रीम इलेवन के हर्ष जैन और लार्सन एंड ट्यूब्रो के हैं एस एन सुब्रमण्यम। ठीक है, सो इस तरह से कुछ सीईओ की लिस्ट है। अब इसमें आपको याद कराया नहीं जा सकता, आपको खुद को याद करना पड़ेगा। हाँ, बट जो हमने स्टार मार्क किए हैं आप थोड़ा सा फोकस करके उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। मोस्ट प्रोबेबली उनमें से कहीं ना कहीं एक ना एक सीईओ शायद आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में और शायद याद भी आ जाए। तो इसको एक दो बार अगर आप पढ़ेंगे, ये हम आपके साथ शेयर करेंगे ज़रूर से, और कहीं प्रॉब्लम आए तो ज़रूर से पूछिएगा हमसे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.